हाय फ्रेंड, मैं लाई हूँ आपके लिए रमज़ान प्रिपरेशन वीडियो। बहुत ही क्विक रेसिपीज़ यहाँ पे लाई हूँ मैं, जिसे आप बना के रख सकते हो। रमज़ान का महीने में आपको बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम किचन में रहने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे पहली रेसिपी की तरफ। यहाँ पे आपको सबसे पहले गरम मसाला आपको पीस लेना है, क्योंकि रमज़ान में बहुत सी रेसिपीज़ बनती है, नॉनवेज भी बनता है बहुत सारा, तो हमें गरम मसाले की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप गरम मसाला बहुत ही अच्छी मात्रा में बना के आप रख लीजिए, जिससे आपका एक से डेढ़ महीना आराम से निकल जाए। यहाँ पे देखिए गरम मसाले को थोड़ा सा मैंने ऑयल में सेक लिया है एक से दो मिनट तक। ये देखिए ऐसे सेकने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने के बाद उसे अच्छे से आप ग्राइंड कर लीजिए और इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख दीजिए, ताकि ये बिल्कुल भी ख़राब ना हो और आपका ज़्यादा टाइम यहाँ पे सेव हो जाए कोई भी रेसिपी बनाने के समय। तो ये हुई हमारी पहली क्विक टिप, पहली रेसिपी। तो चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर हमारी दूसरी क्विक रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने बना है ice cube, colourful ice cube. जब भी आप यहाँ पे रोज़ा वगैरह रखते हो तो रोज़ा रखने से पहले, रोज़ा रखने के बाद आप कोई भी एक क्विक ड्रिंक ले सकते हो, शरबत ले सकते हो। उसमें आप बस एक क्यूब मिलाइए और आपका यहाँ पे शरबत बन के रेडी हो जाएगा। बहुत ही क्विक बन जाने वाली रेसिपी है ये। यहाँ पे मैंने एक बाउल में एक गिलास के करीब पानी ऐड कर लिया है और यहाँ पे आप जिस कलर का बनाना चाहे आप बना सकते हो आइस क्यूब। ये देखिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे फूड कलर ऐड कर लिया है। आप चाहे तो इसकी जगह पे यहाँ पे शरबत भी ऐड कर सकते हो। खसखस का शरबत हुआ, रूह अफ़ज़ा हुआ, यहाँ पे कोई भी शरबत जो आपको पसंद हो उसे आप क्यूब के फॉर्म में रख सकते हो। बहुत ही क्विक बन जाने वाली रेसिपी है। इसे आपको अच्छे से मिक्स कर देना है और बस इसे आपको एक आइस क्यूब में अच्छे से इसे सेट कर लेना है। जब भी आप कोई भी ड्रिंक बनाओ, कोई भी शरबत बनाओ, बस उसमें एक क्यूब ऐड कर दीजिए और बहुत ही कलरफुल आपका ड्रिंक बन के रेडी हो जाएगा। जब भी आप रोज़ा रख के यहाँ पे जब आप रोज़ा खोलोगे तो इससे तुरंत आप ले सकते हो। इसे आप ना लेमन जूस के साथ भी आप इसे ले सकते हो, ताकि आपको थोड़ी सी एनर्जी भी मिले और बहुत ही क्विक बन जाएगा और थोड़ी सी आपको यहाँ पे ठंडक भी मिलेगी। तो ये क्विक बन जाने वाली रेसिपी है, इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए। आंखों को भी बहुत ही अच्छा लगता है कलरफुल ड्रिंक और यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और ये क्विक बन जाएगा। चलिए आपको यहाँ पे मैं बनाकर भी बताती हूँ। यहाँ पे मैंने पानी ले लिया है तीनों गिलास में। इसमें थोड़ा थोड़ा मैंने लेमन के मतलब जूस यहाँ पे डाल दिया है, जैसे कि वन फोर्थ चम्मच के करीब आप ऐड कर दीजिए, ज़्यादा मत ऐड कीजिए नहीं तो खट्टा हो जाएगा। और इसमें आपको आपके अंदाजे के हिसाब से शुगर ऐड कर देना है।
ये देखिए यहाँ पे मैंने बुरा चीनी ऐड किया है एक एक चम्मच के हिसाब से। आपको जितना शुगर चाहिए आप ऐड कर सकते हो। ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद बस इसमें आपको जो कलर के आइस क्यूब डालने हैं आप डाल सकते हो और आपका यहाँ पे क्विक शरबत, क्विक ड्रिंक बन के रेडी है। इसे आप तुरंत रोज़ा खोलने के बाद भी आप ले सकते हो। देखिए कितना अच्छा कलरफुल यहाँ पे बन के रेडी हो गया आपका ड्रिंक। बहुत ही अच्छा और बहुत ही क्विक बन जाने वाली रेसिपी है ये। और यहाँ पे मैंने जो भी रेसिपीज़ बताई है उसे आप store करके रख सकते हो ताकि आपको रमज़ान में ज़्यादा भागदौड़ करने की ज़रूरत ना हो और ज़्यादा टाइम आपका किचन में ना जाए। तो चलिए बढ़ते हैं अगली क्विक रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने अनियन को ब्राउन करके रख लिया है। बहुत ही काम आने वाली चीज़ है रमज़ान में, ताकि जो भी आप नॉनवेज बनाए, जो भी बिरयानी बनाए, उसमें आप तुरंत इसे ऐड कर सकें। तो यहाँ पे मैंने पतले पतले स्लाइस में अनियन को कट कर लिया है। ये देखिए यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल में इसे अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी, गोल्डन ब्राउन होने तक, सुनहरा होने तक इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी। बहुत सी चीज़ों में इसका यूज़ होता है, बिरयानी में और इसका अगर करी में यूज़ होता है। और ये भी सबसे ज़्यादा यूज़ आने वाली चीज़ है रमज़ान में, तो इसे आप ज़रूर फ्राई करके रख सकते हो फ्रीज़र में, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। जब भी आपको यूज़ करना हो इसे फ्रिज से निकालिए और इसे तुरंत आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं अभी अगली क्विक रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने बनाया है बहुत ही क्विक बन जाने वाला आपके लिए शरबत। यहाँ पे इसे शरबत कह सकते हो आप, इसे शेक कह सकते हो। जब भी आप रोज़ा रखने से पहले भी इसका यूज़ कर सकते हो या आप रोज़ा खोलने के बाद भी इसका यूज़ कर सकते हो। बहुत ही आपको ताकत देगा ये और बहुत ही हेल्दी है ये। इसमें मैंने सारे ही ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं, जो आपकी पसंद के ड्राई फ्रूट हो उसे आप ऐड कर सकते हो दो दो चम्मच। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी सौंफ भी मिलाई है ताकि थोड़ी सी ये ठंडक भी दे आपको। अच्छे से इन्हें सारे ड्राई फ्रूट्स को यहाँ पे आपको पानी में भिगो देना है। ये देखिए मैंने पानी में अच्छे से भिगो दिया है सारे ही ड्राई फ्रूट्स को। और आप यहाँ पे जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो उसे भी आप ऐड कर सकते हो, काजू, बादाम, इसके अलावा आप दूसरे भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड की थी, अगर आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इलायची आप ऐड करना ना भूलिए, क्योंकि रोज़ा रखते समय प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, तो इलायची से प्यास कम लगती है, तो ज़रूर इसे इंक्लूड कीजिए। ये देखिए अच्छे से भीग चुका है ये चार से पाँच घंटे में। अगर आपको जल्दी बनाना है तो इसे दो घंटे गर्म पानी में भिगो दीजिए। इसका आपको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। जो इसमें पानी था थोड़ा उसको ऐड कर देंगे, पानी भी फेंकना नहीं है, बहुत ही फ्लेवरफुल पानी होता है वो। ये देखिए इसका अच्छा सा पेस्ट बन चुका है।
और ये पेस्ट को आपको अभी freeze करके रखना है, कैसे करना है चलिए बताती हूँ आपको। यहाँ पे मैंने एक आइस क्यूब ट्रे ले लिया है, इसे आपको सारी आइस क्यूब ट्रे में भर देना है और इसे आप एक महीने तक store कर सकते हो। जब भी आपको यूज़ करना हो एक से दो क्यूब आपको निकालना है, दूध ऐड करना है, शुगर ऐड करना है और इसका रेडी हो जाएगा आपका इंस्टेंट ड्रिंक यहाँ पे। और जब भी आप रोज़ा खोलोगे तो इसे आप ज़रूर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है और बहुत ही एनर्जी से भरपूर ड्रिंक है, क्योंकि इसमें ड्राई फ्रूट्स बहुत ही अच्छी मात्रा में होते हैं। चलिए इसे एक से दो क्यूब आपको जितने चाहिए आप उसे निकालिए, इसमें दूध ऐड कीजिए, थोड़ा सा शुगर ऐड कीजिए और आपका ड्रिंक बन के यहाँ पे रेडी है। मिल्क शेक बोल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स ड्रिंक बोल सकते हैं, इसे आप जो भी नाम दें। बहुत ही क्विक बन जाने वाली रेसिपी है क्योंकि इसे आपने freeze करके रखा है तो आपको फिर बनाने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा। चलिए यहाँ पे मैं बना के भी आपको बताती हूँ। आपको यहाँ पे क्यूब आपको जितना चाहिए निकाल लेना है, इसमें आपको ठंडा दूध ऐड कर देना है और आपको अपने अनुसार यहाँ पे शुगर ऐड करना है और इसे अच्छे से आपको मिक्सी में पीस देना है। बस आपका ड्रिंक यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। जब भी आप रोज़ा खोले इसे आप ज़रूर यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा और एनर्जी से भरपूर है ये ड्रिंक। तो चलिए हमारी ये रेसिपी यहाँ पे बन चुकी है, चलिए देखते हैं अभी अगली रेसिपी। और यहाँ पे मैंने बनाई है खट्टी मीठी इमली की चटनी गुड़ वाली, बहुत ही स्नैक्स में यूज़ होती है ये, चाट में यूज़ होती है। जब भी आप दही वड़े बनाए, चाट बनाए तो इसका ज़रूर आपको यूज़ कर सकते हो। इसे बना के आप फ्रिज में रख सकते हो एक से दो महीने, ये तो छः महीने तक भी ख़राब नहीं होती है। इन दोनों चटनी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, ज़रूर चेकआउट कीजिए। यहाँ पे मैंने धनिया की चटनी भी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड किया है, प्लीज़ उसे कैसे बनाना है, कैसे फ्रिज में रखना है, कैसे store करना है, ये सारा ही मैंने वीडियो में बताया है, प्लीज़ उसे ज़रूर आप चेक कीजिए। और इन दोनों ही रेसिपी का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर इसे चेक कीजिए, बहुत ही क्विक बन जाने वाली रेसिपी है। मटर के दाने को आप छः महीने तक प्रिजर्व करके रख सकते हो एयर टाइट कंटेनर में, पर इसमें पानी बिल्कुल लगना नहीं चाहिए और इसे आप छः महीने तक आराम से यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास जिप लॉक बैग ना हो तो एयर टाइट कंटेनर में भी भर के रख सकते हो। रमज़ान महीने में अगर सबसे ज़्यादा चीज़ की कोई ज़रूरत होती हो तो वो है अदरक लहसुन पेस्ट की ज़रूरत होती है, तो इसे आप अच्छी क्वांटिटी में बना के रख सकते हो। बहुत ही आसान तरीका, इसमें बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पे आपको अदरक लेना है, यहाँ पे आपको जिंजर अच्छे से पील कर लेना है। इन्हें दोनों को पील करने के बाद आपको इसमें सॉल्ट ऐड करने के बाद ही इसे पीसना है, क्योंकि सॉल्ट यहाँ पे प्रिजर्वेटिव का काम करता है। तो यहाँ पे आपका अदरक लहसुन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और इसे आप आइस क्यूब में ट्रे में भर के रख सकते हो और आप इसे दो से तीन महीने आराम से चला सकते हो।
यहाँ पे आपको जो पतली वाली सेवई आती है इसे आपको अच्छे से घी में तल लेना है, भून लेना है और यहाँ पे आपको ड्राई फ्रूट्स भी घी में अच्छे से भून लेना है। इसे आपको मिक्सचर को अच्छे से फ्रीज में स्टोर करके रख लेना है। जब भी आपको सेवई खाने का मन करे तुरंत आप इसे बना सकते हो। बॉईल कर लीजिए आप मिल्क को, फिर उसमें आप जो भी आपने मिक्सचर बनाया है उसे थोड़ा सा ऐड कर लीजिए और शुगर ऐड करने के बाद आपकी सेवई इंस्टेंट सेवई बन के रेडी हो जाएगी। इसमें आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और बहुत ही स्वादिष्ट सेवई यहाँ पे बन जाएगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो please like, share and subscribe करना ना भूलिए। मैं लाने वाली हूँ आपके लिए इसका सेकेंड पार्ट, तो प्लीज़ बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए मेरी वीडियोस।